दुबई स्थीत ESPN कमपनी केस ECN कॉइन को उच्छ मुनाफ़े के लालश में राच्च के विभिन व्यक्तियों के एचेंटों के माध्यम से निविश करने के लिए बनाया गया था बाद में 17 करोड रुपे से अधिकी मनी लॉंडरिंग के मामले में पूलिस ने मुख्य आरोपी को गिरफतार कर चुनाघड पूलिस को हिरासत में सौब दिया है एचेंट के पकड़े जाने के बाद चोर पकड़ा गया एचेंट किसान बुख्तरिया को कुछ दिन पहले गिरफतार किया गया था बाद में एचेंट की पुष्टाश में पता चला कि मुख्य आरोपी सूरत में था इसलिए पूलिस ने मानोस्तुरोतो और तेक्निकी निकरानी के आधार पर जांच की सुचना के आधार पर पूलिस ने आरोपी जैश लिला भाई पटो दिया को और टेरेस नेवं सिटी लाइट रोड के फ्लाइट नमबर 704 से गिरफतार करने में सफलता हसिल की है आरोपी जैश विकॉम तक पढ़ता था और हिरा हिस्ता था बाद में वह लोगों को क्रिप्टो में निवेश करने के लिए कहता था यहां जानते हुए कि उन्हें अच्छा फैसला पैसा मिलेगा शुरुआत में हाई कमिशन भी दिया जाता था एक अपते में 30,60,24,000 कमिशन का नुकसान हुआ लोगों को योजना में निवेश के लिए अकर्शित करने के लिए मेंगे होटलों में सामिना रायुषित किये गए थे इन लोगों ने पूरे गुजात के लोगों से और अन्य जगहों से भी अलग-अलग एजंडों के माकिम से पैसे लेकर निवेश किला था